हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे, आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, रेलवे की परीक्षाएं हो रही हैं और ऐसी स्थिति में छात्रों ने जो हंगामा किया है वो किस चीज को लेकर है, इसके बारे में विस्तार से हम जानकारी लेते हैं और इस पर क्या फैसला रेलवे के द्वारा लिया गया है इस पर भी बातचीत आइए यहाँ पे आपके सामने हम विस्तार से कर लेते हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट अपडेट है और आपके लिए अच्छा भी है, आइए इसको देख लिया जाए। तो इंडियन रेलवे न्यूज की बात करेंगे। रांची में आरआरबी की परीक्षा परीक्षार्थियों की सुविधा के लिए ट्रेनों में बढ़ेंगे कोच, ये जानकारी है। आइए विशेष रूप से इसको स्पष्ट बात कर लिया जाए। ट्रेन संख्या अठारह बासठ छह हटिया पूर्णिया कोर्ट एक्सप्रेस में ट्रेन में 22 से 25 अगस्त तक जो आपकी परीक्षा होनी है अतिरिक्त कोच की व्यवस्था की जाएगी। यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ और रांची में होने वाले रेलवे भर्ती बोर्ड परीक्षा को ध्यान में रखते हुए यात्रियों तथा परीक्षा के बाद वापस जाने के लिए परीक्षार्थियों की सुविधा के लिए रांची रेल मंडल ने कई ट्रेनों में अतिरिक्त कोच की सुविधा उपलब्ध कराने का निर्णय लिया है। पिछले दिनों में परीक्षार्थियों ने रांची रेलवे स्टेशन पर हंगामा खड़ा कर दिया था। यही अपडेट है, हंगामा खड़ा कर दिया था। इसके बाद रांची रेल मंडल ने ट्रेनों में अतिरिक्त कोच लगाने का फैसला किया। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट है। और हटिया पूर्णिया कोर्ट में 22 से 25 अगस्त तक अतिरिक्त कोच होंगे और इसके बारे में पूरी जानकारी भी दे दी गई है। रांची रेल मंडल की ओर से जारी प्रेस विज्ञप्ति में बताया गया है कि ट्रेन संख्या अठारह बासठ छह हटिया पूर्णिया कोर्ट एक्सप्रेस ट्रेन में 22 से 25 अगस्त तक अतिरिक्त कोच की व्यवस्था की जाएगी। इसमें एक द्वितीय श्रेणी का एक अतिरिक्त स्लीपर कोच लगाया जाएगा, जबकि एक सामान्य श्रेणी का अतिरिक्त कोच भी लगाया जाएगा। इसी तरह ट्रेन संख्या अठारह बासठ दो हटिया पटना पाटलिपुत्र एक्सप्रेस ट्रेन में भी सामान्य श्रेणी और द्वितीय श्रेणी स्लीपर के एक अतिरिक्त कोच की व्यवस्था की जाएगी। रेलवे ने बताया है कि यात्रा प्रारंभ 22 अगस्त, 23 अगस्त, 24 अगस्त और यात्रा प्रारंभ दिनांक 25 अगस्त को द्वितीय श्रेणी स्लीपर पर एक अतिरिक्त कोच और सामान्य श्रेणी का एक अतिरिक्त कोच लगाया जाएगा। ये सब इसलिए है जिससे विद्यार्थी आराम से अपनी परीक्षा दे सकें, उन्हें ज्यादा समस्याओं का सामना ना करना पड़े, उन्हें बैठने और खड़े होने की अच्छी व्यवस्था मिल जाए, जिससे उनके एग्जाम को लेकर कोई फर्क ना पड़े, कोई प्रभाव ना पड़े। तो रेलवे के द्वारा ये अच्छा काम किया गया है और ऐसे विद्यार्थी जो यहाँ संबंधित हैं उन्हें आगे चल के सुविधा रहने वाली है। मिलेंगे आपसे किसी नए अपडेट के साथ, फिलहाल के लिए इतना ही रखते हैं। धन्यवाद।